राव मंजू किचिन में आपका स्वागत है आज हम जमा रहें दही दही गर्मी में तो आराम से जम जाता है लेकिन प्रॉब्लम होती है सर्दियों में दही जमता ही नहीं है काफी लोग आवन से बनाते हैं आवन में रखके बनाते हैं और काफी लोग आटे के डब्बे में रखते हैं और काफी लोग होटकेस में भी जमाते हैं लेकिन आज हम एक सिम्पल ट्रिक से दही जमाएंगे जो बहुत ही अच्छा गाड़ा दही बनेगा यदि आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना मैंने एक लीटर टोन दूद लिया है आप फुल क्रीम में भी जमा सकते हैं लेकिन फुल क्रीम में तो सभी जमाते हैं हम टोन दूद से गाड़ा दही जमाएंगे अब दूद को हम उबाल लेते हैं इसको बीच बीच में दूद को चलाते रहेंगे ताकि नीचे लगे नहीं दें और एक उबाल आने तक इसको पकाएंगे अब दूद में उबाल आ गया है उबाल आने के बाद हम इसको पांच मिनट सेम गैस पर पकाएंगे पांच मिनट हो गये दूद को लो फ्लेम पर पकते हुए अब गैस को हम बंद करतेंगे और ठंडा होने देंगे अब ये दूद दही जमाने के लाइक ठंडा हो गया है अब इसको एक बरतन में डाल लेंगे हम ये गुनगुने से थोड़ा ज्यादा गरम है आप फिंगर से भी इसको चेक कर सकते हैं यदी दूद ज्यादा गरम होगा तब भी दही ने जमेगा और ज्यादा ठंडा होगा तब भी दही नहीं जमेगा ये गुणबुने से थोड़ा सा गरम होना चाहिए मैंने दो चम्मच दही लिया है खर्ण आप पैकेट का भी ले सकते हैं और जो डबी आती है उसका भिजही यूज कर सकते हैं कई लोग कहते हैं कि उससे ड़व हुआ योदे जमाती हूं तो आराम से जम जाता है लेकिन यह मैंने घर में बनाए हुए दही का जामन है और इसको ऐसे ऐसे फेट लेंगे थोड़ा सा पतला कर लेंगे अब इसको दही में डाल देंगे और दही की कटोरी से इसको मिलाना है और इसको बट देंगे आप सोच रहे हूंगे मैं अवन में रखोंगी या आटे के डब्बे में या होटकेस में नहीं मैं लूँगी चार पॉलथिन इसको ऐसे करेंगे और एक दूसरे के अंदर पॉलथिन को रख देंगे इस तरह ऐसे कर देंगे चार पॉल भी लिए मैंने और इसके अंदर रखेंगे हम जो दूर दहीं जमाने के लिए रखा है और इसको हम इसको गांट बाल लेए मैंने इसकी इस तरह से सारे पॉलथिन की चार पॉलथिन की काठी बांगतेंगे ऐसे यह दही रात को जमाया है मैंने आप इसको भारी शेल पर रख देंगे और सुबह देखेंगे दही कैसा जमाया है हमने रात को दही जमाया था अब सुबह हो गई है अब चेक करते हैं कैसा दही जमाया है चारो पॉले फिल के तोल लेंगे और इस बर्तन को बहार निकाल लेंगे देखते हैं दही जमाया है कि नहीं यह देखिए कितना गाड़ा दही जमाया है यह देखिए मैं आपको दिखाते हैं और वह भी टोंड वाले दूसरे दोस्तों कितनी भी सर्दी होगा आप इस ट्रिक से यदि धही जमाएंगे तो बहुत ही गाड़ा और टेस्टी धही जमेगा और वह भी टोंड दूसरे और यदि कोई जीरो टेंपरेचर में भी इस ट्रिक से धही जमाना चाहता है तो दो पोलिथिन और बढ़ा दीजिए और गाड़ा धही तेयार है आप इस ट्रिक से धही जरूर जमाएं आपको 100 प्रसेंट रचल पूलेगा वीडियो देखने के लिए थैंक्यू